ये Radha का घर है। चलिए देखते हैं Radha क्या कर रही है। चलो पिंकी तो सो गई है, अब मैं अपना बिस्तर बनाने का काम शुरू कर लेती हूँ। लकड़ियाँ यहीं रख देती हूँ चूल्हे के पास। आंगन तो बहुत ही ज़्यादा गंदा हो रहा है, पहले आंगन में झाड़ू मार देती हूँ। इस साल तो बहुत ही ज़्यादा ठंडी पड़ रही है। चलो दो तीन बिस्तर ही सिल लेती हूँ। घर के कामों से छुट्टी ही नहीं मिलती, वरना कब का सिल लेती मैं। चलो आंगन तो साफ हो गया है, अब यहीं पे बैठ के अपना काम शुरू कर देती हूँ। पिंकी तो दूध पीकर सोई हुई है, अब दो तीन घंटे बाद ही उठेगी, तब तक मैं बिस्तर बनाना शुरू कर देती हूँ। अब जाकर सिलना शुरू कर देती हूँ ये। चलो ये वाला तो तैयार होने ही वाला है, इसमें बस पट्टी लगानी है अब। ये वाला बिस्तर तो बहुत ही अच्छा दिख रहा है। चलो Sonam, हम Radha आंटी के घर पहुंच गए। देखो मस्ती मत करना आज वहाँ, अच्छे से रहना, ठीक है ना? Radha, अरे ओ Radha, कहाँ हो तुम? क्या कर रही हो? जल्दी आओ, मैं आई हूँ। Radha, मम्मी मम्मी, मैं पिंकी के पास जा रही हूँ, आप यहीं रहिए, मैं खेलने के लिए जा रही हूँ पिंकी के पास, ठीक है? आराम से चलो Sonam, वरना गिर जाओगी तुम। अरे वाह Radha, ये तो बहुत ही सुंदर दिख रहा है। क्या बना रही हो तुम? देखूं तो ज़रा, ये तो बहुत ही सुंदर है। अरे वाह दीदी, अच्छा हुआ आप आ गए हमारे घर। आप खड़े क्यों हो? आकर बैठिए ना मेरे साथ में। हाँ Radha, आ रही हूँ। वैसे बहुत ही सुंदर दिख रहा है ये। कितने दिन हो गए ना पिंकी, हम दोनों साथ में खेले ही नहीं। चलो हम आज साथ में खेलेंगे। देखो मैं तुम्हारे लिए फूल लेकर आई हूँ, हम दोनों साथ में खेलेंगे। अरे Radha, मैं इतने दिनों से ऐसा कपड़ा ढूंढ रही हूँ, लेकिन मुझे मिल ही नहीं रहा, वरना मैं भी ऐसा बिस्तर सिल लेती अब तक। हाँ दीदी, उस दिन मैं बाज़ार गई थी तो उधर ही मिल रहा था ये, तो मैंने दो खरीद लिए। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ। एक तो तैयार हो गया बढ़िया से, उस पर तो मैंने पट्टी भी नहीं लगाई अभी, मगर बहुत सुंदर दिख रहा है वो भी। आप चाहो तो वो बिस्तर ले सकते हो दीदी। सच में Radha, तुम्हारे पास दो हैं?
चलो दिखाओ कैसा बनाया है तुमने, बहुत तारीफ़ कर रही हो तुम तो। अगर मुझे भी ऐसा कपड़ा मिल जाए तो मैं भी बिस्तर सिल लूँगी, बहुत ही मन कर रहा है मेरा सिलने का। चलिए दीदी मैं आपको वो बिस्तर दिखाती हूँ, बहुत ही सुंदर दिख रहा है। चलिए देखते हैं हम दोनों। वो देखिए दीदी, वहीं पर टंगा हुआ है। वाह Radha, ये तो बहुत ही अच्छा लग रहा है, इसका डिज़ाइन तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। दीदी अगर आपको इतना ही पसंद आ रहा है तो आप ले लीजिए इसको। अरे नहीं Radha, कोई बात नहीं, हम अब की बार साथ बाजार चलेंगी तब ले आऊँगी और सिल भी लूँगी। दीदी सही से छू कर देखिए, इसका कपड़ा बहुत ही अच्छा है, ठंडियों के मौसम में तो बहुत अच्छे से गर्मी देगा ये। अरे हाँ Radha, मुझे याद आया, मेरी चक्की टूट गई, मुझे चावल भी पीसना था इसलिए मैं आई थी यहाँ पर। Sonam के पापा का चावल की रोटियाँ खाने का मन कर रहा है। ये देखो, बस इतना ही चावल पीसना था मुझे। तुम्हारी चक्की कहाँ है? तुम्हारी चक्की तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, कहाँ से लाई हो? मेरी चक्की तो टूट गई, मैं सोच रही हूँ मैं भी खरीद लूँ। चलो मैं जल्दी से पीस लेती हूँ चावल को। हाँ दीदी, आप चावल पीस लीजिए, तब तक मैं जाकर देखती हूँ Sonam और पिंकी क्या कर रहे हैं। बच्चे भी ना शैतानी करने लगे होंगे। ये चक्की तो बहुत ही अच्छा पीस रही है। Sonam के पापा की भी ना नई नई फरमाइशें होती हैं। चलो कोई बात नहीं, वैसे ठंडियों के मौसम में अच्छा लगता है ये सब खाना। ये चक्की तो बहुत ही अच्छी चल रही है। Radha से पूछ लूँगी कहाँ ये चक्की कहाँ से ली है, फिर Sonam के पापा से यही वाली चक्की खरीदने को बोलूँगी। चावल तो बहुत ही बारीक पिस रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। चलो चावल पीसकर तैयार हो ही गया। चलो थोड़ा सा और बारीक कर लेती हूँ। Radha तो सबकी मदद करती है, बहुत ही अच्छी है वो। चलो मेरा पीसना तो हो गया, अब मैं इसको भर लेती हूँ। ये तो बहुत ही अच्छा आटा पिस गया है, अब मैं इसको उठा लेती हूँ। चलो झाड़ू मार देती हूँ यहाँ पर थोड़ा बहुत जो गिरा है, ये सब पौधों में डाल दूँगी, अच्छे से खाद बन जाएगा फिर वो। चलो सारे काम हो गए, अब मैं घर चलती हूँ। Sonam बेटा कहाँ हो तुम? चलो अब घर पर नहीं चलना क्या तुमको? अच्छा Radha, अब मैं चलती हूँ। अरे दीदी इतनी जल्दी क्यों जा रहे हो, थोड़ी देर और रुकिए ना, बहुत ही अच्छा लगेगा मुझको। आपको ये बिस्तर बहुत ही अच्छा लगा था ना, आप लेके जाइए ना इसे। अरे नहीं Radha, कोई बात नहीं, हम चलेंगे ना कभी बाज़ार, ले आएंगे ना कपड़ा वहीं से, उसके बाद ही मैं सिल लूँगी। अच्छा तो अब मैं चलती हूँ। Sonam कहाँ पर हो तुम? चलो चलते हैं घर। हाँ मम्मी, मैं यहीं पर हूँ, चलो चलते हैं घर। अच्छा ठीक है Radha, हम जा रहे हैं घर। हाँ दीदी, ध्यान से जाना और जल्दी ही वापस आना। चंदा दीदी आती हैं तो घर में कितना अच्छा लगता है। चलो अब जाके पिंकी को कुछ खिला देती हूँ। अरे हाँ, मैंने तो अभी तक पिंकी की मालिश भी नहीं करी। अब जाके पिंकी को सुला भी देती हूँ। तो दोस्तों, ऐसे ही हमारी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पे बने रहें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड लाइक करें। Thanks for watching.